महाराष्ट्र की शरद पवार के इस्तीफे के ऐलान की सबसे ज्यादा गूंज उनके इलाके बारामती में है। सीनियर पवार के अध्यक्ष पद से इस्तीफे के बाद उनके गांव काटेवाड़ी का रुख क्या है? आखिर बारामती का हर घर, हर पार्टी से जुड़ा शख्स पवार परिवार का मुरीद क्यों है? इसके पीछे कृषि रोजगार का बड़ा रोल है। कृषि का वैज्ञानिकरण शरद पवार की बड़ी उपलब्धता रही है। देखिए उनके गांव काटेवाड़ी और बारामती के कृषि विज्ञान केंद्र से ये ग्राउंड रिपोर्ट।
Sharad Pawar के गढ़ बारामती में इस वक्त हम हैं। पवार मतलब बारामती और बारामती मतलब पवार आखिर क्यों कहा जाता है? घर घर में पवार परिवार की पहुंच इतनी पुख्ता क्यों है, ये समझने के लिए हम यहाँ पर पहुंचे हैं। और इसमें जो कृषि रोजगार है उसका बड़ा हाथ है, ये हमें समझ में आता है। 1960 में जब बारामती सूखे से गुजर रहा था तो पानी बचाने के लिए एक मुहिम की शुरुआत करते हुए जो नींव थी कृषि विज्ञान ट्रस्ट की, उसकी रखी गई और आज वो इतना बड़ा हो चुका है कि लाखों ऐसे किसान हैं, बताया जाता है कि साल में पाँच लाख किसान हैं जिसको इस केंद्र द्वारा, इस ट्रस्ट के द्वारा सक्षम बनाया जाता है। हाई टेक टेक्नोलॉजी से उन्हें समझाया जाता है कि किस तरह से वो अपनी उपज को बढ़ा सकते हैं कम खर्च के साथ। और महाराष्ट्र के इस तहसील की बात करें बारामती की, तो यहाँ के लिए बहुत बड़ी बात है कि सूखाग्रस्त इस इलाके में गन्ने जैसी उपज, शुगर केन की उपज जो इस वक्त आप देख रहे हैं मेरे सामने, इसमें बहुत ज़्यादा पानी का इस्तेमाल होता है, पानी इसको ज़्यादा ज़रूरत होती है। लेकिन ऐसी जगह पर जहाँ पर पानी की समस्या हो, बारामती में फ़िलहाल आपको बता दें कि 300 एम एम की बारिश होती है, जबकि ऐसे एग्रीकल्चर के लिए कम से कम 600 एम एम की बारिश होनी चाहिए। ऐसे में भी जो किसान है वहाँ यहाँ के इस इलाके के, उनको कम से कम समस्या हो, ऐसे बहुत सारे टैंक्स उनके लिए बनाए गए हैं। और ये समझने के लिए हम खुद यहाँ पर किसान विज्ञान ट्रस्ट केंद्र में मौजूद हैं कि किस तरह से किसानों को यहाँ पर सक्षम किया जा रहा है, उन्हें ट्रेन किया जा रहा है। पाँच लाख हर साल किसानों को यहाँ पर ट्रेन किया जाता है हाई एडवांस टेक्नोलॉजी की समझ के साथ। इस कहानी को ठीक से समझने के लिए हम आए हैं मुंबई से करीब 250 किलोमीटर दूर पुणे जिले की तहसील बारामती में, जो शरद पवार का गढ़ है। और बारामती से करीब 10 किलोमीटर की दूरी पर यह है शरद पवार का गांव काटेवाड़ी। रोज सुबह साढ़े आठ बजे पंचायत बैठती है, चर्चा विमर्श का माहौल बनता है। एनडीटीवी भी इसका साक्षी बना। आवाज बुलंद थी। बारामती के विकास कार्यों का मॉडल यहाँ हर पार्टी के कार्यकर्ताओं को पवार का करीबी बनाता है।
जो रूरल एरिया है बारामती के आजू बाजू में, वहाँ पे बहुत डेवलपमेंट हुई है और उसी वजह से यहाँ का जो लोगों का रहन सहन है वो भी बहुत सुधर गया है, मतलब उसमें बहुत सुधार आ गया है और वो उन्हीं की देन है।
अध्यक्ष कोई भी हो, लेकिन महाराष्ट्र का सीएम अजीत दादा बनना चाहिए, हमारी मांग हमारी मांग है।
जहाँ दादा जाएगा
गांव का समर्थन रहेगा। हम गांव वाले खड़े रहेंगे दादा के साथ।
हमें लगता ही नहीं जाएंगे, लेकिन गए तो हम भी दादा के साथ रहेंगे।
बारामती में पवार साहब ने बीस तीस चालीस साल से, जब से मैं मैं छोटा था तब से मैं देख रहा हूँ, किसानों के लिए बिजली, एक बार बिजली पूर्ण बिजली माफ बिल माफ किया। वन टाइम उन्होंने जो बोला एनएचबी का प्रकरण, वो उस प्रकरण मिलने के बाद ग्रामीण भाग का किसान कर्जा मुक्त कर्जा मिला तीन चार साल। उस दिन हमको अच्छे दिन आए, उस पैसे बैंक के लोन लेकर हमका धंधा बढ़ गया।
एजुकेशन में हो, कोई नौकरी लगाने में हो, अभी दूसरे तालुका जिला में आप देखेंगे तो वहाँ के एमएलए कुछ काम करने के बारे में कुछ लेते हैं, लेकिन यहाँ अजीत पवार फैमिली ऐसा कुछ नहीं लेते, डोनेशन नहीं लेते, कोई फीस नहीं लेते, काम के बारे में ऐसा कुछ लेते नहीं।
ये कहानी सत्तर के दशक से शुरू होती है, जब शरद पवार के बनाए एग्रीकल्चर डेवलपमेंट ट्रस्ट ने खेती का ढंग भी बदला और किसानों की जिंदगी भी। गन्ने की खेती में काफी कम पानी के इस्तेमाल की तकनीक विकसित हुई।
एक एकड़ के लिए दो से ढाई करोड़ लीटर पानी लगता है। यहाँ पे हम एक करोड़ में ही उसका पूरा एक एकड़ की खेती कर रहे हैं, आधे प्राइस में, यानी सिक्सटी परसेंट हम पानी बचत कर रहे हैं।
आधे प्राइस में।
और पानी की ज़रूरत कितनी है? पहले हमें चार इंच, फिर छः इंच और आठ इंच, इससे ज़्यादा पानी देने की ज़रूरत नहीं है। तो उस हिसाब से हमने कैलकुलेट करके थ्रू ड्रिप इरिगेशन हमने पानी की जो मात्रा आवश्यक है उतना लोगों को पढ़ाया और उसके द्वारा ही हम बता रहे हैं कि फर्टिलाइज़र भी लोगों को ज़्यादा उसको वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है।
कृषि क्षेत्र के लिए बना ये देश का ऐसा पहला ट्रस्ट है। करीब 230 एकड़ में फैले कृषि विज्ञान केंद्र में किसानों को हर मुमकिन हाईटेक ट्रेनिंग दी जाती है। देश के हर कोने से किसान ट्रेनिंग पाने यहाँ पहुँचते हैं।
प्रोटेक्शन के लिए हमने क्या किया है अभी, जो सीरियल्स है, पल्सेस है, वेजिटेबल है, उसमें होम्योपैथी इंट्रोड्यूस किए, तो उससे हम क्या करते हैं कि पूरा पेस्ट मैनेजमेंट जो है वो होम्योपैथी स्प्रे करके हम कंट्रोल कर रहे हैं। जैसे ह्यूमन में होम्योपैथी का मेडिसिन दे रहे हैं, वैसा ही हम स्प्रे क्रॉप को दे रहे हैं, तो उससे क्या होता है कि पेस्ट अटैक बहुत मिनिमम हो रहा है और हेल्दी क्रॉप ग्रो रहा है। जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तक जो डेयरी में फार्मर्स है, हॉर्टिकल्चर में फार्मर्स है, जो शुगर केन में फार्मर्स है इंटरेस्टेड, वो फार्मर भी यहाँ आए थे। तो इस साल चार अराउंड चार लाख फार्मर ने इस जनवरी में यहाँ पे विजिट करके अच्छा अच्छा टेक्नोलॉजी समझ के उसका अवेयरनेस लेके ट्रेनिंग लेके अभी हो गए।
बहुत सारे किसानों को प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन का ज्ञान नहीं था। After establishment of this centre अभी इस किसानों को पता चला है कि कैसे प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन की खेती करनी। हमने कुछ नया कंसेप्ट लाए, जैसे आप ये देख सकते हैं कि ये कोकोपीट है, ये मिट्टी नहीं है, ये कोकोपीट की खेती है।
तो इसको हम हाइड्रोपोनिक्स की खेती बोलते हैं। तो इसमें हम जो भी एक्सोटिक्स वेजिटेबल्स है, जो हाई वैल्यू क्रॉप्स है, ये ग्रो किए, तो इसका पूरा ज्ञान हम किसानों को ट्रेनिंग के तहत देते हैं। हमारा मेन कंपोनेंट है ये सेंटर का कि seedling production, vegetable seedling production. इसमें हम disease free quality saplings produce करते हैं। मोर देन फिफ्टी लैक्स सीडलिंग्स हम प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन की किसानों को पर हर साल हम किसानों को देते हैं, वो भी no profit no loss basis पे। और इसमें पूरा एंड टू एंड सपोर्ट करते हैं, मतलब कल्टीवेशन से लेके एंड तक, मार्केट तक हम हम और उसके बाद एक्सपोर्ट तक।
Sharad Pawar के पूर्वज सातारा से विस्थापित होकर बारामती के काटेवाड़ी में बसे थे। कड़ी मेहनत से बंजर जमीन को उपजाऊ बनाया और फिर गन्ने की खेती शुरू की। Sharad Pawar के हमेशा चीनी लॉबी पर हावी होने की असल वजह 20 पीढ़ियों से इस क्षेत्र में उनका प्रभाव है। Sharad Pawar नहीं तो आखिर कौन? इस गढ़ में फिलहाल सबसे खास चेहरा भतीजे अजित पवार नजर आते हैं। उनका हर रुख बारामती में खास तस्वीर पेश कर सकता है। बारामती से कैमरामैन अल्ताफ के साथ Puja Bhardwaj, NDTV India.